वो कहते हैं ना, गलतियाँ तब गलतियाँ नहीं रहती जब उनसे सीख कर हम आगे कुछ ना कुछ बढ़ते हैं। तो ऐसा ही कुछ सबक मिला है न्यूजीलैंड दौरे से भारतीय क्रिकेट टीम को, यानी कि विराट सेना को। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके जाने पहचाने यूट्यूब चैनल अभी तक में। दोस्तों, हम लेकर आते हैं आपके लिए लेटेस्ट क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें। दोस्तों, आपको यहाँ पर हम बता दें कि टी ट्वेंटी सीरीज में शानदार प्रदर्शन करने वाली भारतीय क्रिकेट टीम का जब वनडे और टेस्ट से सूपड़ा साफ हुआ तो वही मैनेजमेंट के ऊपर कई प्रश्न चिन्ह लगने लगे, चाहे टीम सिलेक्शन की बात हो या फिर कप्तानी विराट कोहली की। सबका ये मानना हुआ कि बिना रोहित शर्मा और केएल राहुल जैसे बल्लेबाजों के विराट शर्मा कुछ नहीं कर पाएंगे। तो न्यूजीलैंड में वनडे और टेस्ट में मिले व्हाइट वॉश के बाद अब इंपॉर्टेंट सीरीज का आगाज करेगी भारतीय टीम। जी हां, साउथ अफ्रीका का भारतीय दौरा होना है, जिसकी शुरुआत होगी 12 मार्च को पहले वनडे से, जो खेला जाएगा धर्मशाला में। तो वहीं 15 मार्च को दूसरा वनडे लखनऊ में खेला जाएगा और 18 मार्च को तीसरा और आखिरी वनडे कोलकाता में खेला जाएगा। तो इस सीरीज के मद्देनजर साउथ अफ्रीका ने अपना स्क्वाड तैयार कर दिया है और टीम की घोषणा कर दी है। भारत के खिलाफ 12 मार्च से शुरू हो रही तीन मैचों की वनडे सीरीज के लिए साउथ अफ्रीका ने सोमवार को ही अपनी टीम की घोषणा कर दी, जिसमें इन्होंने पूर्व कप्तान फॉफ डुप्लेसी और रासी वान डुसेन को टीम में वापस बुला दिया है। डुप्लेसी ने पिछले साल इंग्लैंड में खेले गए वर्ल्ड कप के बाद से कोई मैच नहीं खेला था और हाल ही में खेले गए इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज में उन्हें आराम दिया गया था। तो वहीं उन्होंने इसमें कप्तानी भी छोड़ दी थी और कप्तानी का जिम्मा मिला था विकेटकीपर हरफन मौला बल्लेबाज क्विंटन डिकॉक को। तो साउथ अफ्रीका की भारतीय दौरे के लिए टीम कुछ इस तरह से रहेगी। क्विंटन डिकॉक कप्तान, Temba Bavuma, Rassie van Dussen, Faf du Plessis, Kyle Verreynne, Heinrich Klaasen, David Miller, John Styles, Lungi Ngidi, Lutho Sipamla, Beuran Hendricks, Nortje George और केशव मह।
तो वहीं यदि हम भारतीय टीम की बात करें तो उसका ऐलान अभी तक नहीं हुआ है और ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि इस सीरीज़ के लिए भारतीय ओपनर बल्लेबाज रोहित शर्मा फिट हो जाएंगे और वे उपलब्ध रहेंगे। वहीं अगर सूत्रों की माने तो बताया जा रहा है कि हार्दिक पांड्या की साउथ अफ्रीका के साथ होने वाले वनडे सीरीज में वापसी होना लगभग तय माना जा रहा है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या हार्दिक पांड्या और रोहित शर्मा के आने के बाद भारतीय टीम को मजबूती मिलेगी? कमेंट बॉक्स में अपना उत्तर हमें ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को आपने लास्ट तक देखा, उसके लिए धन्यवाद।